हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू स्टॉक मैनी चैनल इस वीडियो में हम जानने वाले हैं एक और शांदार स्टॉक के बारे में जो लॉंग तर्म में आपको अच्छा रिटेन बना के दे सकता है लाज केप की कंपनी है और बिजनेस बहुत ही शांदार है फमसीजी सेक्टर से चांस रहेगा जादे से जादर क्वांटिटी एड करने के लिए जितनी जादर क्वांटिटी एड कर पाओंगे उतना ही बड़ा रिटर्न आपको लॉंग टर्म में मिल सकता है तो इस वीडियो की में हम इस इस स्टॉक के सबसे पहले फंडामेंटल्स देखने वाले हैं कि fundamentally कितना strong है stock पर नाम जानेंगे वो चार्ट पर जानेंगे कि कौन सा level है कौन सा buying zone है जहां पर हम stock में जादा से जादा quantity add कर सकते हैं तो सबसे पहले देखते हैं market cap तो market cap देखिए 3,46,491 करोड का है current price जो चल रहा है 1,749 रुपे का बनाया है 52 week high जो है 1,870 का बनाया था 52 week low बनाया इसने 1,446 रुपे का dividend अच्छा देती है कंपनी 1.26% का 13 रुपे का तो per share dividend ही देती है कंपनी face value 1 की कंपनी है आप to equity ratio देखे तो zero है और total कर्जा company के उपर zero है यानि की कर्जा है ही नहीं company के उपर ऐसी company में अगर sales ज्यादा होगी तो अच्छा जो है आपको भी profit होने वाला है आपके share का price अच्छा बढ़ने वाला है और long term में आपको बहुत अच्छा return दे की जाएगी ये company आप promoter holding देखे इसके 67.18% की और एक भी share company का गिरवी नहीं है cash amount company के पास देखिए results 7443 करोड का पड़ा हुआ है तो company के overall fundamental parameter देखें तो अच्छे लग रहे है quarterly result में आपको बता देता हूँ brief में sales देखिए पिछले quarter के compare में 9558 करोड से 9945 करोड का sales बढ़ा है operating profit देखिए 2046 करोड से 2321 करोड का तो operating profit भी बढ़ा है operating profit margin बढ़ा है और net profit देखें तो बहुत अच्छा improvement आया है पिछले quarter में आप देखिए September quarter से December quarter में जो ये sales और profit जो है कम हो चुका था यहाँ पर profit देखिए आप 1525 करोड से 1444 करोड का हो गया था लेकिन अगर आप March 2019 quarter में देखें तो net profit जो हुआ है 1538 करोड का अब year wise जो है profit and loss statement देखता है इसके sales देखिए March 2018 से March 2019 तक देखें तो 34525 करोड से 38224 करोड तो sales में बहुत अच्छा जो है उच्छाल आया है stock में operating profit देखिए 7220 करोड से 8637 करोड का हुआ है operating profit margin बढ़ा है net profit देखिए 5237 करोड से 6036 करोड का हुआ है earning per share बढ़ा है dividend company अच्छा दे रही है सिर्फ ए market correct हो रहा है उसके कारण stock में गिरावट आ रही है तो ऐसे stock को panic में exit नहीं होना है ऐसे stock में ज्यादा से ज्यादा quantity buy करनी है क्योंकि stock के fundamental में कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है fundamentally strong stock है और जिस stock का fundamental strong होगा उसमें कितनी भी गिरावट आ जाए थोड़े time के लिए गिरावट आ सकती है लेकिन long term में ये stock आपको शांदा return बना के देगा अगर last 10 साल का track record देखें अगर तो ROE देखिए 86 percentage का maintain किया है तो कितना शांदर जो है ROE है फिर देखिए आप इसका balance sheet देखिए रिजर्व देखिए 7,443 करोड का रिजर्व से cash amount पड़ा हुआ है total assets company का देखें तो 18,304 करोड का है cash flow देखें तो positive है company का मैं आपको नाम बदा देता हूँ company का नाम है हिंदूस्तान Unilever Limited हिंदूस्तान Unilever is India's largest fast moving consumer goods FMCG company है और बहुत ही जबरदस्त company 80 साल पुरानी company है आगे भी इसी तरीकी का business चलता रहेगा इस company का तो ये company आपके portfolio में होनी ही चाहिए ताकि आपको अच्छा return मिल सके long term में इसके मैं return बता देता हूँ आपको return देखिए 10 साल में 547% का return बना के दिया है 5 साल में double से भी उपर जो है इसने return बना दिया है और आप यहाँ देखिए आनंद राटी ने जो है 11 जुलाई 2019 को देखिए target कितना दिया है 2250 का लेकिन ये stock तो long term में इससे भी उपर जाने वाला है तो panic नहीं करना है 1731 रुपे का अभी current price चल रहा है चार्ट पर में आपको बता देता हूँ उससे पहले इसका share holding pattern देख लीजी आप share holding pattern देखें तो promoter की holding में कोई भी ज़्यादा changes नहीं है FIs की holding देखें अगर तो बड़ी है mutual fund की holding बड़ी है तो share holding pattern में कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है 293 mutual fund ने पैसा लगा कर रखा है और 1033 FIs का पैसा लगा हुआ है आप सोच सकते हैं कितना बड़ा पैसा जो इस stock में लगा हुआ है company का अगर CV देखें हम तो 13 रुपे का dividend देती है और अपनी industry में number one company है अब मैं बताता हूँ चार्ट पर इसके level तो 1720 का आज closing आया है यानिकि 1720 रुपे पर ये stock close हुआ है monthly chart पर stock को लगाया हुआ है एक candle जो है एक महीने की है इसका सबसे अगर इस chart में देखें एक चीज़ नोटिस कीजिएगा इसका 10 का exponential moving average 10 का moving average है simple आप देखिए 1745 का है और 1745 को इस stock ने तूड़ दिया है तो अब जो इस stock में थूड़ी बहुत और गिरावट आ सकती है और अगर Fibonacci के हिसाब से भी देखें तो इसका buying range जो है बहुत नीचे आ रहा है तो stock में अगर गिरावट भी होती है तो panic करने की आपको ज़रूद नहीं है क्योंकि 30 का moving average इसका 1454 रुपे का है आप सोच सकते हैं तो 1454 से लगा कर अभी जो आपका current price है 1720 ये आपके लिए best buying zone है और monthly chart के साब से मैं आपको support बता देता हूं stock में और गिरावट आई तो आप देखिए 1662 तक ये stock आ सकता है वहाँ पर आप ज़्यादा से ज़्यादा quantity add कर सकते हैं और अगर आप Monday को stock में buying position बनाना चाहते हैं swing trader भी अगर बनाना चाहते हैं जो 10 का exponential moving average 1745 से उपर का closing Monday को देना चाहिए यानि कि 3 बच के 25 या 26 मिनट पर 1745 से अगर उपर trade कर रहा है stock में तो आप लोग जो है swing trading के लिए भी पैसा लगा कर रख सकते हैं और long term investors जो long term के लिए invest करना चाहते हैं वो लोग SIP में stock आपको खरीदना चालो कर दीजिए जैसे जैसे stock में गिरावत होईगी आपकी quantity बढ़ती जाएगी और long term में जब सारी quantity जादा add हो जाएगी तो ये quantity आपको अच्छा return देकी जाएगी जैसे mutual fund में होता है आप बहुत सारी unit एक बार इखटी कर लेते हैं तो फिर उस unit में थोड़ा सा भी upper moment आता है तो आपका पैसा बहुत तेजी से बढ़ता है इसी तरीके से stock में भी SIP करोगे fix amount से तो गिरते हुए market में आपको ज़्यादा quantity stock के मिलेगी और return अच्छा मिलेगा ये ही stock market का nature है अगर गिरते हुए market में एक अच्छे stock में SIP mode में buy करोगे तो आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा share add होंगे ताकि आपको long term में return ज़्यादा मिलेगा I hope आपको अबरे वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो